मेरे लायक ट्रेड का मतलब मेरे ट्रेडेबल ट्रेड के लायक पैटर्न बना है कि नहीं बना है। अगर वो नहीं बनेगा तो सिग्नल आके भी कोई मतलब नहीं है। scanner से क्या होता है कि हमें वो सिग्नल होने के बाद पता चलता है। तो इतने सारे पैरामीटर्स हैं, हम किसी के भी कॉम्बिनेशंस लेकर अपनी खुद की स्टडी के ऊपर स्कैन्स बना सकते हैं। Chartink में फ्री वर्जन भी है और पेड वर्जन भी है। दोनों का डिफरेंस क्या है? हेलो फ्रेंड्स, ये video मैं scanner पे बना रही हूँ। मैं Chartink का scanner यूज़ करती हूँ। आप चाहें तो इसको एल्गो बना सकते हैं, एल्गो में कोड कर सकते हैं, पाइथन कोड कर सकते हैं, पाइन स्क्रिप्ट बना सकते हैं फॉर ट्रेडिंग व्यू, आपको जो समझ में आए। मैं Chartink यूज़ करती हूँ। Chartink में फ्री वर्जन भी है और पेड वर्जन भी है। दोनों का डिफरेंस क्या है कि फ्री वर्जन में आपको रिफ़्रेश करना पड़ेगा, तब आपको नई स्क्रिप्ट्स मिलेगी। लेकिन जो पेड वर्जन है उसमें ऑटो रिफ़्रेश होता है आफ्टर एवरी वन मिनट, फाइव मिनट, जितने में आप उन्हें इंस्ट्रक्शन देते हो, जो कि मैं बताऊंगी कैसे बताते हैं, तो उस हिसाब से वो रिफ़्रेश करते रहता है। ये जो चीज़ है ये कंटिन्यू अपडेशन में चलती है एंड it helps. But एक चीज़ याद रखिए, सिर्फ Chartink में आ जाए या किसी भी scanner में कोई भी बाय या सेल सिग्नल आ जाए तो मैं ब्लाइंडली उसको ट्रेड नहीं करती हूँ, ब्लाइंडली उसको ट्रेड नहीं करती हूँ। मैं फिर से उस चार्ट को ओपन करती हूँ और देखती हूँ कि मेरे लायक पैटर्न बना है कि नहीं बना है। मेरे लायक ट्रेड का मतलब मेरे ट्रेडेबल ट्रेड के लायक पैटर्न बना है कि नहीं बना है। अगर वो नहीं बनेगा तो सिग्नल आके भी कोई मतलब नहीं है, और अगर बन रहा है तभी ट्रेड करूँगी। लेट्स से फॉर एग्जांपल कि कोई हेड एंड शोल्डर बन गया या इनवर्स हेड एंड शोल्डर बन गया, ट्रायंगल ब्रेकआउट बन गया और ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हो गया, ऐसा कोई भी एक सिग्नल आना चाहिए। कैंडल्स बुलिश कैंडल होनी चाहिए या बेरिश कैंडल होनी चाहिए, जो भी है, जो वैरायटी का सिग्नल आ रहा है, चाहे वो बुलिश हो या बेरिश, जब तक उसका कंफर्मेशन मैं अपनी आंखों से उस चार्ट पे नहीं देख लूं तब तक मैं सिर्फ स्कैन के ऊपर ट्रेड नहीं करती।
वैसे तो मैं हमेशा चार्ट को मैन्युअली देखना पसंद करती हूँ, जो कि एज अ होमवर्क आज तक मैं दो घंटा रोज चार्ट्स को देती हूँ, स्टडीज़ को देती हूँ और चार्ट्स मैं करते आई हूँ सिंस 1990 और ऑप्शंस करते आई हूँ सिंस 2002। आज तक मैं दो घंटा प्रैक्टिस करती हूँ every day minimum, after market hours. Market hours में तो चलता ही है, बट आफ्टर market आवर्स। और चार्ट्स मैं कर रही हूँ 1990 से, जो ग्राफ पेपर पे जब हम लोग करते थे, ग्रीन कलर का ग्राफ पेपर होता था, आपको भी याद होगा स्कूल में करते थे वो ग्राफ पेपर यूज़। और ऑप्शंस मैं कर रही हूँ 2002 से, बट प्रैक्टिस आज तक चालू है। प्रैक्टिस मैं कभी छोड़ नहीं सकती, बिकॉज जो चार्ट्स हम देख रहे हैं, बुलिश हो या बेरिश, वो हम डेली चार्ट देखते हैं ना, तो उसमें हमको जल्दी सिग्नल मिलता है। scanner से क्या होता है कि हमें वो सिग्नल होने के बाद पता चलता है, लेकिन जब हम चार्ट्स रोज देखते हैं तो हमें कई बार पैटर्न का फॉर्मेशन तक दिखने लग जाता है और उसके हिसाब से हम थोड़ा एडवांस भी ट्रेड ले सकते हैं। एग्जैक्टली वेट नहीं करना पड़ता है कि वहाँ पे पहुँचे, कभी-कभी थोड़ा लेट हो जाता है जब तक स्कैन बजेगा। और बहुत बार मैंने ये देखा है जब तक स्कैन अलर्ट बजाता है प्राइस भाग चुका रहता है और उसके बाद इतना स्पीडीली भागता है कि ट्रेड हाथ में नहीं आता है। तो रेगुलर होमवर्क करना बहुत ज़रूरी है। हम लोग प्रैक्टिस से क्यों कतराते हैं मुझे नहीं समझ में आता है, जबकि पैसा इसी मार्केट से कमाना है, लेकिन फिर भी हम प्रैक्टिस करते हुए ज़रा सा बोर हो जाते हैं। आज बिज़ी हो गए थे, आज टाइम नहीं मिला, आज दूसरे काम में बिज़ी हो गए, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट आ गया। मतलब हमारे लिए मार्केट से ज़्यादा इम्पोर्टेंट सब चीज़ आ जाती है जब प्रैक्टिस की बारी आती है तो। और इस चीज़ को कभी भी नज़रअंदाज मत करिए, बिकॉज़ प्रैक्टिस ही हम लोगों को परफेक्ट बनाएगा और परफेक्शन की तरफ लेके जाता जाएगा। सो नेवर स्टॉप प्रैक्टिसिंग। अब हम आते हैं Chartink पे।
अगर आप ये video अभी तक देख रहे हैं मतलब आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के बारे में सीरियस हैं और आप जैसे ही सीरियस ट्रेडर्स के लिए मैं लेकर आई हूँ मेरा नाइन डेज़ का technical analysis mentorship प्रोग्राम जो कि थर्टीन्थ मई से शुरू हो रहा है। इस प्रोग्राम में मैं आपके साथ लाइव मार्केट को भी एनालाइज करूँगी, अपने ट्रेडिंग सेटअप शेयर करूँगी और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपके सारे डाउट्स सॉल्व करूँगी। इसमें आपको पर्सनली भी मिलने का मौका मिल सकता है, जहां पे आप डायरेक्टली डिस्कस कर सकते हैं मेरे साथ में। प्रोग्राम की सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो जल्दी से ये Mentorship Program के लिए एनरोल करिए। चलिए अब वापस video में चलते हैं।
तो हमने RSI में क्या यूज़ किया था? मंथली, above 50, let us से हमने ऐसा यूज़ किया था, weekly above let us say 65 and daily above 65। अगर 70 के ऊपर चला गया तो हम होल्ड कर रहे हैं। ये चीज़ें हमें चाहिए बाय सिग्नल और फॉर स्पीड। तो हम इस स्कैन को कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले हम Chartink खोलते हैं। Chartink में क्रिएट स्कैन पे जाएंगे। जब आप फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं तो आप अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको क्रिएट करना होगा, तब जाके आपको स्कैन की परमिशन मिलेगी। अब यहाँ पे ये ब्लैंक स्क्रीन आ रही है। हमें सबसे पहले क्या करना है कि प्लस साइन को क्रिएट करेंगे और हम डालेंगे RSI. तो RSI यहाँ आ गया, ग्रेटर देन और इक्वल टू, और नंबर आ गया, और नंबर को हम क्या करेंगे, अबाव 50 कर देंगे। ये हो गया। अब मुझे ऐसा तीन बनाना है, मुझे बार-बार नहीं लिखना है, तो मैं क्या करूँगी, यहाँ से ये जो कॉपी साइन है डुप्लीकेट कर दिया, इसको फिर से डुप्लीकेट कर दिया, तीन बार बन गए। यहाँ पर मुझे क्या चेंज करना है, इसको 65 करना है, इसको भी 65 करना है, तो मैं ये दोनों 65 65 कर दूंगी। और यहाँ पे डेली को मैं बना देती हूँ वीकली, तो ये आ गया वीकली, और एक और है हमारा मंथली, तो इसको मैं मंथली बना देती हूँ। एम, एम टाइप करते ही आपके पास मंथली की लिस्ट आ जाएगी। अब ये हो गया मेरा स्कैन। मैं रन स्कैन करती हूँ तो कितने सारे शेयर्स आ गए, ऑलमोस्ट 685 stocks आ गए। इतने stocks का मैं क्या करूँगी, क्यों कि इसमें कुछ ऐसे भी stocks होंगे जिनमें मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं होगा। तो सबसे पहले मैं कैश को अब एफ एंड ओ stocks भी कर सकती हूँ, निफ्टी 100 stocks भी कर सकती हूँ, निफ्टी 200 भी कर सकती हूँ, निफ्टी 500 भी कर सकती हूँ, या अपनी खुद की एक वॉच लिस्ट बना सकती हूँ 100 200 300 स्टॉक की, जिसमें हम ट्रेड करते होंगे, या कभी किसी में कभी किसी में 50 स्क्रिप्ट की, जो भी हम बना सकते हैं अपनी खुद की वॉच लिस्ट भी यहाँ पे लिखा हुआ है। तो निफ्टी 500 सबसे पहले मैंने किया। अब मैं रन स्कैन करती हूँ, देखते हैं कितने आते हैं, फिर नीचे जाके देखते हैं, नीचे आए सिर्फ 173, ये भी ज़्यादा हो गए। अब मैं यहाँ पे एक काम और करती हूँ, यहाँ पर मुझे वो stocks चाहिए जिनकी प्राइस 50 के ऊपर या 70 के ऊपर है। तो मैं लिखूंगी close price greater than और इक्वल टू और नंबर में डालूंगी 70। अब देखते हैं कितनी स्क्रिप्ट्स आ गई। तो मतलब जिसकी प्राइस 70 या 70 के ऊपर होगी वही स्क्रिप्ट मुझे दिखाएगा, बाकी दूसरे नहीं दिखाएगा। ऐसा ऐसा मैं इंस्ट्रक्शन दे रही हूँ Chartink को। अब कितनी स्क्रिप्ट्स हो गई, 163। अब इसमें मैं एक और क्लॉज डाल देती हूँ, मुझे लिक्विड stocks चाहिए, मुझे सब stocks नहीं चाहिए जिसमें 2000 का पूरे दिन में वॉल्यूम हुआ हो या 5000 का ही वॉल्यूम हुआ। मुझे वैसे stocks चाहिए जिसमें एवरेज में 3-4 लाख का वॉल्यूम तो होता ही है। इन लिक्विड stocks में क्या होता है कि एंट्री तो हो जाती है, एग्जिट करने जाए ना तो थोड़ी डिफ़िकल्टी होती है। तो मैं यहाँ पे वॉल्यूम चूज़ करती हूँ और volume greater than equal to, again I take number और यहाँ पे नंबर में डालती हूँ लेटर से 3 लाख। मतलब मुझे जो वॉल्यूम है वो 3 लाख हो जाए तो उसके बाद दिखाना, तब तक मुझे मत दिखाना। डेली वॉल्यूम मैं इसको चेंज करके वीकली भी कर सकती हूँ और मंथली भी कर सकती हूँ। तो हम तीनों में देख लेते हैं। पहले हम मंथली करके देखते हैं कि मंथली करते हैं 3 लाख का वॉल्यूम तो क्या होता है। रन स्कैन, कितनी स्क्रिप्ट्स है हमारे पास, हमारे पास 161 स्क्रिप्ट्स ही है। अब इसी को अगर मैं वीकली कर देती हूँ, डब्ल्यू किया, वीकली आ गया और फिर रन स्कैन करती हूँ तो कितने स्क्रिप्ट्स आ गई, 149। मतलब महीने का तो इनका 3 लाख का वॉल्यूम कंप्लीट हो गया, because आज जब मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ मंथ का एंड होने को आ गया है, तो मंथ का तो 3 लाख हो गया, लेकिन इस वीक, अभी वीक का बहुत टाइम नहीं निकला है तो 3 लाख नहीं हुआ वीक का, तो इसका मतलब डेली में भी उसने 3 लाख तो नहीं किया होगा ना। तो लेट अस सी डेली, डी किया, डेली स्क्रिप्ट्स और कम हो जाएगी। और डेली में 3 लाख के ऊपर देखिए सब 3 लाख के ऊपर 136 stocks. अब इनमें ये हो गया, परसेंटेज पे क्लिक करेंगे तो जो हाईएस्ट परसेंटेज है वो यहाँ पे दिखाई देगा और उसको ही करेंगे तो नेगेटिव में जो है वो दिखाई देगा। तो ये सब नेगेटिव से जा रहे हैं और हम पॉजिटिव से जा रहे हैं। हम इसको चाहें तो अल्फ़ाबेटिकली भी कर सकते हैं, स्टॉक नेम पे क्लिक करके असेंडिंग डिसेंडिंग स्टॉक पे क्लिक करते जाएं, देखते जाएं। दूसरा हम वॉल्यूम पे क्लिक करते जाएं और असेंडिंग डिसेंडिंग वॉल्यूम में करते जाएं, उसके हिसाब से भी हम इसे देख सकते हैं। तो ज़्यादा करके हम जो देखते हैं वो प्राइस के हिसाब से देखते हैं। यहाँ पर टाटा इन्वेस्टमेंट ने ऑलरेडी 20% कर दिया। B E M L, B E M L को चलिए हम देखते हैं क्या ये हमारे रेंज में है, और अगर मुझे लगता है कि ये भी ज़्यादा है तो मैं और क्या कर सकती हूँ, मैं डेली वाला जो यहाँ पे 50 था उसको भी चेंज करके 65 कर दूँ। तो अब मेरे सारे टाइम फ्रेम 65 हो गए। चलिए अब देखते हैं क्या होता है। पहले हम क्या करने वाले थे, मंथली 50, वीकली 65, डेली 65। हमने यहाँ पे उल्टा कर दिया 50, 65, 65। अब हम इसको ठीक करके देखते हैं तो क्या सिचुएशन होती है। मंथली 50, डेली को 65, वीकली को 65। अब कितनी स्क्रिप्ट्स आ रही है? सिर्फ 75 स्क्रिप्ट्स आ रही है, बिकॉज स्क्रिप्ट्स जो है एज इट इज़ चेंज हो रही है जैसे जैसे हम उसको आगे पीछे कर रहे हैं, और यही हमारी स्कैनिंग को थोड़ा बेटर बनाता है या थोड़ी हमारी चॉइसेस को बेटर बना सकता है। हम इसमें और भी कंडीशंस डाल सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो इसमें हम अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जैसे RSI डाल दिया, वॉल्यूम डाल दिया, कोई चीज़ चाहिए तो इसे बंद कर सकते हैं कि मुझे डेली का नहीं देखना, मुझे सिर्फ वीकली देखना है, मंथली देखना है, या फिर मुझे मंथली नहीं देखना है तो मैं मंथली को ऑफ कर दूंगी तो वो लाइट हो जाएगा। इसमें हमको कौन सा आइटम दिख रहा है? B M L, because Tata investment corporation 20% हो चुका है। इसमें हम टाटा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन को नहीं लेंगे, वो ऑलरेडी 20% सर्किट पे हो चुका है, हो सकता है सुबह मिला हो। बी ई एम एल, अब बी ई एम एल को हम यहाँ पे चार्ट में देखेंगे ट्रेडिंग व्यू में। बी ई एम एल देखिए डेली जो है वो 70 के ऊपर है, मंथली जो है 70 के ऊपर है, वीकली जो है वो भी 70 के ऊपर है। मतलब ये यहाँ पे 50 के ऊपर आया था, लेट अस से कब की बात है ये, मई 23, वो टाइम पे प्राइस था लगभग 1400 के आसपास, 1200-1400 के आसपास, राइट, मई 23। तो अभी वीकली में देखते हैं क्या वो टाइम पे मई 23, नवंबर 23, जुलाई, मार्च, अप्रैल, मई, जून, तो यहाँ पे नहीं आके ये जुलाई में अपने को, ये अप्रैल है, जुलाई में हमको ये 65 के ऊपर वापस आया था लगभग इस लेवल पे। तो हो सकता है वो अपने 1400, 1200, 1400 जो भी लेवल रहा होगा, जो यहाँ पे हमें देख रहे हैं कि 1400, 1500 के आसपास का लेवल है। थोड़ा और लेट मिला है, लेकिन उसके बाद जो स्पीड मिली है वो देखिए, यहाँ पर हम मई देखते हैं और वही मई जब हम डेली में देखते हैं तो ये रहा मई अबाउ 65 और यहाँ से जो रैली मिली है वो एग्जैक्टली और क्या स्मूथ मिली है। इट जब ऐसा चीज़ मिलता है तो it is a buy on dips till monthly RSI does not fall below 30 या weekly RSI does not fall below 30 and close below 30, not only fall below 30 but close below 30, मत तो हम मानेंगे कि प्राइस वीक है। डेली में वो 30 के नीचे आता है, वापस ऊपर चला जाता है, that is a different thing, but weekly में अगर क्लोज हो रहा है तो मतलब उसकी ताकत कम हो रही है। तो मई से अगर मैं इसको हाथ लगाती हूँ तो लेटर से मई नहीं जून के आसपास अगर ये हमको हाथ आ रहा है, जैसे हम उसमें देख रहे हैं वीकली के हिसाब से, तो हमको यहाँ से हाथ आ रहा है, कोई बात नहीं, हम यहाँ से भी अगर 1600 के भाव में भी ले रहे हैं तो भी प्राइस ने हमें आज डबल तो दे ही दिया है। छः महीने ही तो हुए हैं, छः से सात महीने, और क्या चाहिए। तो ये जो स्कैनिंग होती है ना, हम इस तरह से स्कैनिंग को देखते हैं। Let's see another stock. अभी अनदर स्टॉक है ऑयल इंडिया, तो ऑयल इंडिया को देखते हैं हम। तो सबसे पहले ऑयल इंडिया मंथ में नवंबर 22 से ये 50 के ऊपर RSI है। वीकली में 22, 22, 22 नवंबर ये रहा, यहाँ पे 65 के ऊपर कब आया? अगर मैं मैन्युअली देखूँ तो 65 के ऊपर यहाँ पे कहीं आया है, तब तक नहीं आया, जो कि फरवरी 23 है। ये हमने वहाँ पे नवंबर 22 में देखा था, फिर से देख लीजिए। यहाँ पे हमने कब देखा था 52 पे, नवंबर 22 में हमने आते हुए देखा, लेकिन वीकली में 65 के ऊपर कब आया? तब तक सिस्टम आपको सिग्नल देगा ही नहीं। यहाँ पे आके सिग्नल दिया है सिस्टम ने, तब तक आपको सिस्टम सिग्नल देगा ही नहीं। सिस्टम ने आके आपको यहाँ पे कहीं सिग्नल दिया है जहाँ पे 65 के ऊपर ये क्लोज दिया है वीकली में, जो कि आता है फरवरी 23, मतलब नवंबर गया, दिसंबर गया, जनवरी गया, फरवरी, और 4 महीने बाद आपको एंट्री दे रहा है। उसके बाद हम डेली देखते हैं तो फरवरी 23 के बाद ये कब 65 के ऊपर आया वो हम देखेंगे। ये रहा फेब, फेब 20, हाँ यहाँ पे है, ये साथ साथ में ही आ गया था 65 के ऊपर।
ये रहा यहाँ पर। और उसके बाद जो प्राइस ने मूवमेंट लिया है ये यहाँ पे 65, राइट। स्टॉप लॉस ये आएगा, स्विंग लो के नीचे हम स्टॉप लॉस रखेंगे, ये आपका स्टॉप लॉस होगा, यहाँ पर हम स्टॉप लॉस रखेंगे। और यहाँ पर अगर इसने 65 के आसपास, लेटर से ये वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, यहाँ के आसपास कहीं बाय दिलाया है तो कहीं पे भी इसने स्टॉप लॉस हिट नहीं किया है और कंटिन्यू ऊपर जा रहा है। 240 का 429 एक साल में ऑलमोस्ट। तो ये जो पावर होती है ना RSI की, वो पूरा स्ट्रेंथ बताता है मार्केट का। ऐसा नहीं है स्टॉप लॉस हिट नहीं होते हैं। अभी इन्हीं में हम देखते हैं कि क्या हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। ये नेगेटिव में बोरोसिल रिन्यूएबल्स जो आज 5.63% डाउन है। चलिए इसके बारे में हम देखते हैं थोड़ा। बोरो रिन्यूएबल्स सबसे पहले मंथली, तो यहाँ पे हमें मिल गया मंथली 50 के ऊपर और प्राइस क्या है रफली अराउंड 511 और महीना है अप्रैल 2023। अब आते हैं वीकली, अप्रैल 2023 और वीकली मार्च अप्रैल यहाँ पे आ गया 65 के ऊपर नहीं है। देखिए ये रहा आपका अक्टूबर, मार्च, मार्च में 65 के ऊपर नहीं है, मई गया वापस नीचे आया और फिर यहाँ पे आके यहाँ आकर यहाँ पे वीकली में 65 के ऊपर आया है। यहाँ पर दिखाया जैन 2024 में, मतलब वो जो मंथ में ऊपर गया और नीचे आया उसके कारण मेरा जो ब्लड प्रेशर ख़राब होता था उससे उसने मुझे बचा लिया। किसने? वीकली ने, क्योंकि मंथ ने 50 के ऊपर दिया बट वीकली 65 के ऊपर नहीं आया। तो जनवरी में जब ये आया 65 के ऊपर, ये देखिए यहाँ पर, तो ये था जनवरी का वीक। अब आते हैं डेली, तो जनवरी के वीक में कब आया 65 के ऊपर? थर्ड जनवरी। और थर्ड जनवरी को क्या प्राइस था? रफली अराउंड साढ़े चार सौ रुपया। और जनवरी के मंथ का ही हाई है कितना? 635 के आसपास। मतलब एक ही महीने में इसने अपना काम कर दिया। जो ब्यूटी है इसमें वो यही है कि जब तक मुझे तीनों चीज मेरे फेवर में नहीं आएगी मैं काम नहीं करूँगी। अब यही नहीं, इसके साथ जो मैंने पहले कहा था कि खाली इसको देखकर मैं काम नहीं करती हूँ, मैं इसके साथ में पैटर्न भी देखती हूँ। तो अब मैं इसमें क्या देखूंगी, यहाँ पर एक ब्रेकआउट दिख रहा है, और ये ब्रेकआउट उसी के आसपास दिख रहा है, तो ब्रेकआउट के साथ में दिख रहा है मुझे ये, इसलिए मैं इसको लूँगी। अगर वॉल्यूम टेस्ट करना है, बहुत लोग बोलते हैं नहीं हम वॉल्यूम के साथ ही देखेंगे, तो आई विल टेल यू यहाँ पे वॉल्यूम भी दिखेगा आपको। ये देखिए कंपेयर कर लीजिए, वॉल्यूम भी है। अगर मैं ये पूरा देखूं यहाँ पर वॉल्यूम ब्रेकआउट के लिए मैं जो हॉरिजॉन्टल लाइन बनाना चाहती हूँ, ये देखिए यहाँ से market बिल्कुल स्टेडी है, यहाँ पर मुझे वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट मिल रहा है। यहाँ पे जो पहला ब्रेकआउट है that is with volume of the past volume का हाई ऑटोमेटिक दिखता है, क्योंकि स्ट्रेंथ आई है ना RSI की, तो उसके साथ में वॉल्यूम भी दिखेगा। और ये रहा पैटर्न, इसके नीचे का मेरा स्टॉप लॉस होगा और मैं आगे बढ़ते जाऊंगी। यहाँ पे पैटर्न के साथ में दिखा है ना ब्रेकआउट, ऐसे तो नहीं दिखा है कि मैंने सिर्फ RSI पे ही ले लिया है, तो खाली सिर्फ खाली RSI, सिर्फ RSI ऐसा नहीं है, साथ में प्राइस एक्शन जरूरी है। मैं हमेशा कहती हूँ इंडिकेटर्स ऑसिलेटर्स सिर्फ सपोर्टिव होते हैं, काम तो एक्शन बोलने पे ही होता है, एक्शन कौन बोलेगा? प्राइस।
अगर आप ये video अभी तक देख रहे हैं मतलब आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के बारे में सीरियस हैं और आप जैसे ही सीरियस ट्रेडर्स के लिए मैं लेकर आई हूँ मेरा नाइन डेज़ का technical analysis mentorship programme जो कि थर्टीन्थ मई से शुरू हो रहा है। इस प्रोग्राम में मैं आपके साथ लाइव market को भी एनालाइज करूंगी, अपने trading setup शेयर करूंगी और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपके सारे डाउट्स सॉल्व करूंगी। इसमें आपको पर्सनली भी मिलने का मौका मिल सकता है जहां पे आप डायरेक्टली डिस्कस कर सकते हैं मेरे साथ में। प्रोग्राम की सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो जल्दी से ये Mentorship Program के लिए एनरोल करिए। चलिए अब वापस video में चलते हैं।
चलिए अब हम एक काम और करते हैं, हम इसको सेव करते हैं स्कैन को। अब जब ये स्कैन को हम सेव करते हैं तो सबसे पहले वो हमसे नाम पूछेगा, तो हम क्या कहेंगे, RSI monthly weekly daily. क्या हम ये नाम दे सकते हैं? बिल्कुल। डिस्क्रिप्टिव इसमें हम डालेंगे जो आपको डालना है, 50, 65, 65। और स्कैन क्या है? Bullish scan. अब ये इस प्राइवेट, यहाँ पे जो इस प्राइवेट लिखा है ना, ये तभी क्लिक होगा जब ये पेड वर्जन होगा। अगर ये पेड वर्जन नहीं है तो इस प्राइवेट क्लिक नहीं होगा। इस प्राइवेट का मतलब होता है कि अगर मैं ये चाहूँ कि मेरा स्कैन कोई नहीं देखे, मैं वैरायटीज़ ऑफ उसमें पैरामीटर्स डाल रही हूँ, ये वो कई वैरायटीज़ की कि भाई बोलिंजर बैंड भी है, ये भी है, वो भी है, वो भी है, सुपर ट्रेंड वगैरह सब, तो मैं उसे थोड़ा प्राइवेट रखना चाहती हूँ बिकॉज वो मेरा प्रोप्राइटरी हो जाएगा, तो वो तभी पॉसिबल है जब मैं उसको पेड करूँगी। फ्री में इज़ प्राइवेट नॉट अलाउड। और फिर उसे हम सबमिट कर देंगे। अब ये हमारा स्कैन सेव हो गया। जब हम स्कैनर्स में जाएंगे, स्कैन यहाँ पे जो रहेगा उसमें हम जाएंगे तो हमको वैरायटीज़ ऑफ स्कैन हमको मिलेगा। ओके, अब हम मंदी का स्कैन क्रिएट करते हैं। मंदी का स्कैन कैसे क्रिएट करेंगे हम? अब इसमें तो भैया हमें एफ एन ओ stocks लेना पड़ेगा बिकॉज हम, अ, एन एस ई 500 या निफ्टी 500 या वो सब तो ले नहीं सकते। तो इसमें हमको सबसे पहला क्या करने पड़ेगा, कैश सेगमेंट की जगह हमें फ्यूचर्स लेना पड़ेगा। तो हम फिर लेते हैं इसमें RSI, फिर, अ, लेस देन इक्वल टू और नंबर का मेजर हो जाएगा, साथ में यहाँ पे हम लेंगे 50। ठीक है, अब इसी को हम कॉपी कर देते हैं। तो सबसे पहले हम डेली को क्या रखेंगे, बिलो 35। ऊपर हमने 70 से 5 कम लिया था, नीचे हम 30 से 5 ज़्यादा लेंगे। ये हो गया डेली। वीकली, वीकली में भी हम 35 और मंथली में भी हम 50 रखेंगे, जैसा हमने रखा था कि 50 के नीचे हो और साथ में हमको डेली और इसका कॉम्बिनेशन मिले। रन स्कैन करते हैं तो हमें कितने stocks मिल रहे हैं, सिर्फ 5 stocks मिल रहे हैं। तो क्या हम देखें इन 5 stocks को, जो कि सबसे पहले जी दिखा रहा था। तो जील अगर हम देखते हैं, जील मंथली 50 के नीचे, वीकली 35 के नीचे और डेली 35 के नीचे। तो कहाँ पे आके मुझे इसने सेल सिग्नल दिया था? ये जो क्लोज हुआ है, ये कैंडल कहाँ पे बंद हुआ है, 34.6 पे ये कैंडल क्लोज हुआ है। यहाँ पे मुझे सिग्नल मिल गया था 232 पे। क्या कहते हो, मस्त है। अब इसको अगर मैं इग्नोर कर दूं तो दूसरे दिन तो हाथ ही नहीं आया होगा किसी को ये वाला फॉल। तो हमेशा ऐसा होगा, गारंटी नहीं है, कभी-कभी ऐसे भी चांस मिलते हैं। दूसरा है बाटा एयू, तो हम ये दो भी देख लेते हैं, बी ए टी ए बाटा। तो बाटा में अगर हम देखें तो मंथली बिलो 50, जो कि यहाँ पे आ गया था, if I am not wrong, जी बिल्कुल आ गया था। यहाँ पे भी है, ये भी 48 है, ये 51 है, तो ये 48 है सितंबर 23, ठीक है। Weekly below 35, weekly below 35 कहाँ आया था, 36 यहाँ पे आया था।
अप्रॉक्सीमेट रेट है 1500 के आसपास। और डेली में कब आया था? 35 के आसपास, ट्वेंटी थर्ड जैन, लेट्स से इसी के आसपास यहाँ पर, ये तो 30 के नीचे आ गया। तो वीकली में देखना है हमें कौन से वीक में मिला है, ये वीक के में, ये वीक है ट्वेंटी थर्ड जैन से स्टार्ट हुआ था, तो मुझे डेली में आके ट्वेंटी थर्ड जैन में क्या था, twenty Jan, twenty third Jan, twenty third Jan को ये थर्टी के नीचे आ गया था, तो ट्वेंटी थर्ड जैन को ये मुझे सिग्नल दे चुका था। और वहाँ पर भी अगर मैंने इसे पंद्रह सौ के आसपास बेचा होता तो चौदह सौ का भाव तो लो बना के दिखा दिया। दूसरा है एयू बैंक जो हमने देखा था, एयू बैंक, एयू बैंक में मंथली देख रहे हैं, मंथली फिफ्टी के नीचे था, लेकिन यही महीना आया है इसलिए मुझे डाउट है कि इसमें ट्रेड मिला होगा। वीकली, वीकली में भी आया तो इसी वीक है, लेकिन ये फर्स्ट जनवरी वाले वीक में सिक्सटी फाइव के ऊपर था तो शायद बाय सिग्नल होगा। और अगर मैं डेली देखूं तो डेली में भी ये सिक्सटी फाइव के ऊपर था तो शायद बाय सिग्नल था और इसने एसएल हिट करवाया होगा और उसके बाद इसने सेल दिया है। ये सेल शायद पकड़ में नहीं आई होगी एज पर RSI, लेकिन डेली अगर जब हम होमवर्क करते हैं तो इसने मुझे पक्का निकाल दिया होगा। ये देखिए मैंने RSI में एक चीज़ और ली थी, ये RSI के साथ में क्या हो रहा है, price is making R higher high but RSI is not making higher high. और टॉप पे मुझे क्या मिला, ओपन और हाई जैसा एक कैंडल मिल गया। तो अगर मुझे रेजिस्टेंस पे ओपन हाई मिला तो एक्शन क्या बोल रहा है, बाय मत करो, जो है वो बेच दो, तो एटलीस्ट प्रॉफिट बुकिंग कर लो या एग्जिट कर लो, जो करना है कर लो। यहाँ पे बाय नहीं बनता है, शॉर्ट नहीं करने की हिम्मत है मत करो, लेकिन इसके ब्रेकडाउन पे हम शॉर्ट भी कर सकते हैं, ये RSI जब हमें बोले वैसा भी कर सकते हैं, ये एडवांस भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, जो भी करना है करो। लेकिन प्राइस को अगर हम कंसीडर करें और मैनुअल स्टडी भी साथ में रखें तो उसके डबल एडवांटेज हो सकते हैं। और इसको अब हम नाम दे देते हैं सेव स्कैन। इसमें हमें तीन लाख करने की इसलिए ज़रूरत नहीं है बिकॉज ये एफ एंड ओ वाले stocks हैं। तो इसमें हम क्या कर देंगे, R S I M W D bearish यहाँ पे लिख देते हैं, डिस्क्रिप्शन वही fifty thirty five thirty five और स्कैन बेरिश सबमिट। तो फ्रेंड्स, ये मैंने स्कैन कैसे बनाते हैं उसका तरीका बताया। इसी तरह से जितने भी आपकी स्टडीज़ है, जो आपको ठीक लगे, चाहे वो एनगल्फिंग बुलिश बेरिश हो, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो वैरायटीज़ हमको दिख रही है कि हम क्या कर सकते हैं। अगर हम चाहें तो कैंडल पे भी डाल सकते हैं बुलिश या बायर इनिशिएटेड ट्रेड, हम फंडामेंटल्स पे भी डाल सकते हैं, जो चाहिए हम उसके अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो इतने सारे पैरामीटर्स हैं, हम किसी के भी कॉम्बिनेशंस लेकर अपनी खुद की स्टडी के ऊपर स्कैन्स बना सकते हैं। इन्हें बनाइए। मैंने RSI का जब बनाया तो बहुत लोगों ने मुझसे स्कैन मांगा, मैंने स्कैन बना के दिया। अलावा इसके आपको मुझसे और क्या सीखना है चार्ट्स पर या ऑप्शंस पर, तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। और अगर आप video को पसंद करते हैं तो इसलिए लाइक करिए, तो मुझे पता चलेगा कि आपको कौन से videos ज़्यादा पसंद आ रहे हैं। जिसमें ज़्यादा लाइक्स आएगी वो ज़्यादा पसंद आएंगे। जैसे मेरे RSI के video को मैक्सिमम लाइक्स आए हैं अभी के हिसाब से, तो मैं उसी का एडवांस एक वर्जन scanner लेके आई हूँ। अगर इसको भी लाइक्स आएंगे तो इसका एक और एडवांस वर्जन लाऊंगी। ऐसे करके मैं एडवांस पे एडवांस वर्जन लाके आपको उसकी नॉलेज प्रोवाइड करूँगी। मुझे भी तो समझ में आएगा ना कि पब्लिक कौन से videos को ज़्यादा पसंद करती है, तो इसलिए मैं लाइक चाहती हूँ कि आप मुझे दें तो मैं और उसके videos बना सकती हूँ। और प्लस आपको मुझसे अगर और कोई videos बनवाने हैं रिलेटेड टू चार्ट्स या ऑप्शंस तो मुझे बताइए। छुट्टी के दिन किस लिए होते हैं? Videos बनाने के लिए, तो हम लग जाएंगे काम पे। Thank you very much.